अमावस्या के दिन पैदा हुए इंसान को कोई नहीं रोक सकता और मैं तो अमावस्या के दिन ही पैदा हुआ काला का लूटा कलिंगा हूँ वो कोई और होते होंगे जो छिप कर शिकार करें मैं वो शेर हूँ जो शिकार के माद में घुस कर उसका शिकार करता है क्यों बॉस लगता है नर्बली देकर आए हो खून के खुश्बू आ रही है यह लो पूरे जंगल में कलिंगा की आवास सुनकर तो शेर भी थर-थर कापने लगते हैं क्यों तैसिलदार साब यहां किसली आयो उस उधाकर को जरा सबक सिखाईए वो मेरी बात नहीं मान रहा है उस टेंडर को ओपन टेंडर करवाना ऐसा डिसी के पास जाकर प्रिशन ढाल रहा है मादो अभी पूजा करने गया है उसे आ जाने दो फिर देखते हैं उसकी कहानी खत्म कर देंगे यह लो समालो इसे उस वक्त में थोड़ा टेंशन में था तुम टेंडर की कारवाई आगे बढ़ाओ अभी निकलो यहां से मजीद इधार आओ भूल गया मैंने तुझे कुछ काम बताया था तू उस काम को करने की जिगे मुझसे भागता फिर रहा है नहीं होगा नहीं होगा वो इतना असान नहीं है अर्वी की दुकान से मटन लाकर पका कर खाने जितना आसनात नहीं है नहीं होगा नहीं होगा उसके लिए टाइम चाहिए जाओ जाओ बीवकुपों के पास जाकर दोखा खाओ जाओ कि अज़िए कि कि अजब प्रूश डंड़िए कंग कि अजब कि अजब कि अ बार जल, बार जल, जल, बार जल झाल, बार जल, बार जल, बार जल, बार जल marketing, आई हट ट कि वित आख आश सते है सलाम भाई सलाम भाई कौन अरे तू कौन है तू क्या रहे तू सुबह से यही बैठा है क्या देख रहा है भूल यह पादसरी फ्टान! यह व्टाली फंग! यह लिए मुच्च्छ को इन्मार वे! कि अ लिखे हैं king कि अ खाने कि अ कि अ मुह क्या देख लो, मारो इसे अरे क्या कर रहो तुमलो, मारो इसे हुआ खाहाँ, खटो? खाहाँ, खाहाँ, खाहाँ! खाहाँ, stal Comehead! अग्ट! अग्ट! ओओ! ओओ! वख… अग! वजब लड़िए आप जिता लॉकिव करें नहीं深ते रहां कि पाइनिकों के दो थे। एए क्या है मेरे भाई के जूते को धक्का माव रहा है लोफर शराप के नशे में पखला गया है तू चुप चाप गर्जा के सोजा मुझे देखके बोलता है दादा गरी करता हूं मेरे भाई मंजा गोडा की हरकते देखेगा तो क्या बोलेगा तू हाथ कहीं विचले आते हालो हालो जाने का मेरे कुछ कहते नहीं पुष्टाई की कौन है हां पुष्टाई की कौन है पहले तू अंदर जा जा बार आएगा फिर देखता हूं मैं की तू कितना स्टेडी रहता है समझा किसी गटर में राके गिर चल जा जा जाएक चाहा है कि हमोरण जूता हैं इस रपिकर प्वें तूरश्टाई यह पड़ा है अल्व जाए अल्वाइब गड़ा अल्व इन कमट्रे मत दिंखा आजा मेरे पेर में अन्या हो चाहिए पकडो पकडो पड्स्टाई वाई उटो नहीं, कि अरे तो मा, थैंक्यू, थैंक्यू शुल बाहर रखके अंदर क्यो जाते हो तुम अवर बाहर आंके लखड़ा लखड़ा के जूटा पहने हो मजाक उड़ाते हो, मंदिर जाते समय कोई चपल जूटा पहन के जाते है का एज बुको, galaxy midij इदेखी करो देख तेख, Narayan Gowinda इन के दर बदने में, मैं तशी क्वाँ में पसद घुख्ता? AAAA Roo! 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 kadın precisaWA की से द्राइविंट का मैंने सा कभीने इदेख, इसको मेड्रो में का मिलना चाही से यह रहा चल भाई हैलो है यह क्या है 20 रुपी हाँ सिर्फ 20 टूने कितना में जाए लुख दे दिया ला पाता है जब भी मैं फूर्ड कोड जाता हो तो सर्फ एक ही 20 देता हो समझ गहिंगे क्या अपकर यह बॉख अच्छा बनाता है मलूँ कर दोसे की बात कहा था आपने क्या सोच लिया दो बड़ा दो सटेवर पर भेज देगा भाई तुम हमारे गाउं के कुल देओ पैसा क्या आपने अपना गाउं छोड़ दिया है बीबी बच्चों को सड़क पर रख्या है और मुझे काम दिलवाया ताकि मैं अपने पैरों प मैं समाज की सेवा करता हूं जानते हो जितने लोग गाउं से काम मांगने के लिए आते हैं तो मैं उन्हें काम दिलवाता हूं I expect only 10% from their salary हां अगर उनकी खोडिस रता हो तो छोटा सपाथी, एक वाटर, वाइन, चिकेन कबाब खिलाता हूं है ध्यां से डालना तो मैं चत्नी की बात कर राता हूं आपने का सोटा हूं जलो मैंने खा लिया मैं दूसरों के पैसो का लालत नहीं रखता है अरे दूसर रुपे दो बास बिल देना पड़ता है यह यह लीजे बैंजी बिल अस्वन तुम जाओ अपने घर मेरे पास बाइक है यह गोड़ना बाइक शुबा मिलेंगे अंकर मस्त बनाता है कि यह कौन है विरपन का भतीजा लग रहा है तो यह क्या चाहिए गुरू हाँ दस परसेंट मैं भी दूंगा मुझे भी काम दिलवाओ ना तो यह तेरा नकली है क्या और यह देखा अंदर के चुपार के लो यहां तो कुछ भी नहीं है तेरा जो हुलिया है ना उससे हुलिया तो कोई तुझे काम नहीं देगा और मै bizarre और मेरा शने सकत है भी चलाना थेः क्या हां छला सकता हूं तो थैरियो चाहिए चलो मेरे बाइक के लो रहा, आरे, आज अरे, हहां पैग्च़ है करो फॉन, करो दॉन '' checked, what did you call? carbon कार्बन कार्बन कोई नाम रखता है क्या है आज के लोग कैसे कैसे नाम रखते हैं अरे अरे यह नहीं चाहिए क्यों गुरू कोट ले रहे हो क्या अरे भाई तुझे बूट सूट दिलवाकर ए कंपनी में डीसी एक पोस्ट खाली है वहीं तुझे ले जाने वाला और ठीक है चलो भाई तेरी तेरी तो रुको मैं कपड़ा सेलेट करूँ लोग ने तो ले लिए कब लिया अभी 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 औरे यह किया इसे लिए इसने न तो आई गाइस दिसीज माई बॉइ अच्छा यह ऊपर भी कटेंगे या नीचे भी कटेंगे डबल मीनिंग में बात मत करना मैं जिन्दीगी में कभी डबल मीनिंग बात नहीं करता इसलिए दोस्त लोग मेरी इज़त करते हैं वह नहीं बॉस नीचे भी दुकान है ना तो व को बताओंगा चलो सुनो यह जो डिजाइन है ना यह डिजाइन बहुत अच्छा है इसी को करना हां सर आप जैसा कहेंगे वैसा ही कर दूंगा तब तक आप चाई पीकर आजाई है कहां गया मेरा लड़का कहां गया यही तो है आपका लड़का है हलो uh यह क्या ढाई और रल andar यह तो एक्दब रेमंड का मोडल लग रा मोडल हाँ हां एक्दम सुपर शुपर लग रह हा हो हो बात करने वबात करता है सुनने वाला सुनता है अदेखने वाला देखता है क्या मामू मुसाफिर क्या बात है इतने दुनों के बाद आए अब तक कहा थे तुम यह क्या राशन का दुकान है जो रोज आता फिरू यह मेरा लड़का इसे कल गार्मेंट कंपनी में लगाना है चलो इसका डिगरी तैयार करो जब करी रहे हो तो डिगरी क्या सीधे मास्ट प्रेंट तो सारी एक ही है ना कार दो भाई इतनी बार काम मुझे यह म्योजिक पसाद महीं समस्ता नहीं है पकड़ा इसे जलो कि नमस्ते भाई आम सबीस है एक दम ठीक है यह गांसे भाग कर आया था कव यूर्य लाइस लगा में काम दिल्वा दिया अभी सब्सक्राइव में संदीं कि सभतल और अप्र ल爸爸 की चीई रहे हो क्या लो यह राजा है तुझे भी राजा बनना क्या चल नमस्ते मैडम नमस्ते इस लड़के को चेकर सेक्शन या काजा बटन सेक्शन का अपॉइंट्मेंट लेटर दे दीजिए ठीक है सर् मेरा इज़ट रखने का यह कार्बन को बचक कहा चला गया काम छोड़कर भागया क्या अरे उसके लिए मैंने कित्मा कर्च कर दिया ब्रेक यह क्या रहे एक ही दिन में साल्दी सेक्शन में आ गया यह कार्बन चल बाहर चल तेरे को आए वे एक दिन नहीं वे और तू साल्दी सेक्शन में आ गया यह पगार एक महिने बाद मिलेगा समझा चल एमकॉम की माक्षिट दी है ना अकाउंट डिपाट्मेंट में नौकरी खाली थी तो वो मुझे दे दी अगले महिने पगार लेने के लिए मुझे तेरे आगे हाथ भालाना पड़ेगा अरे गुरु जब पगार लेनी है तो थड़ा रहना ही पड़ेगा वेरी गुड़ इंप्रूब्मेंट एए हम लोग आ जा रहे हैं जानता है ना तू चाई की दुकान में चाई की दुकान सडक के किनारे होती है वो समझ रहे हो क्या थुका बार नहीं बार का मतलब वो पीने वाला बार नहीं खूखने वाला क्यों बेटा यहां बैटे बैटे देखते रहोगे या फिर आईडी कार्ड लोगों का देख कर टी सप्लाई करते रहोगे बॉस वह लड़की देखो ना कितनी सुन्दर है लड़की कहा है हमारे इस शहर में आजकल प्यार बहुत ही बढ़ रहा है चलो बॉस आप मुझे ब सब्सक्राइब करते हैं और यहां पर घड़े रहे करते हो और यहां पर दादा गिरी करते हो क्या और हम लोग सुन लेंगे ऐसा सोचते हो प्यार से रहता हूं तो इसका मतलब उसे कभी वीकनेस मत समझो खाओ पीओ मजे करो कौन रोकता है तुमको लेकिन कुछ तौर तरीके होते हैं जीने के वो तो समझ लो अभी आगे से जरा दूसरों को इज़त देना सीखो वो पेवकूप का बच्चा अरे इस टेंडर को भरने के लायक ही नहीं है चार फिट का टेंडर लेकर वो पचीज फिट का कुवाँ खोद देता है अरे चार-पांच पुलिस के सोने से कोई कुछ भी कर सकता है बिलकुल नहीं उससे तो ब्लैक लिस्टेट कर देना चाहिए पहले तुम लोग अपने बालों को ब्लैक करते हो और उसके बाद पूरे लोग को ही ब्लैक कर देते हो ती नर्सीपुरा तालुका के इस साल मिट्टी काटने का जो टेंडर पास हुआ है वो इनके नाम से पास हुआ है कुकुरू नालकोडी इनका कोटेशन है 500 रुपए पर लौरी कलिंगा एंटरप्राइजेस कावेरिपुरा कलिंगा एंटरप्राइजेस क्लिंगा एंटरप्राइजेस अतुरू कलिंगा एंटरप्राइजेस से पुर्थ कमीने ने सारे तैसिलदारों को अपनी तरफ मिला कर जितने भी टेंडर्स निकलते हैं सबके सब वही ले लेता है पूरे जिले में यहीं मिट्टी काटने का काम कर रहा है और यहां का कोई भी एक अधिकारी इसके खिलाब बोलने की हिम्मत नहीं करता क्या इस देश में कोई भी मर्द पैदा नहीं हुआ है अगर मेरे इलाके में रास्ता भटक कर कुछ गली के डॉग्स अधिकारी बनकर आ गए है तो उन्हें किस तरह से सभालना है यह मुझे बहुत अच्छी तरह से पता है अब बैसिकली आम आप डॉग ट्रेनर मैंने तुझे कितिनी बार समझाया तू नहीं समझता है मेरे समान को हाथ मन लगा ना मेरा पेस्ट मेरा ब्रश मेरा साबून सब इस्तिमाल करते हो थूए तेरे पे फिर मैं वह सब कैसे यूज करूँगा सुनो मैं तुझे पेस्ट ब्रश सबी कुछ दिल वादूगा और बाद में तेरे पगार से काटूँगा सब्सक्राइब थे सब करते हैं कि अखर प्रुब कि ग्रुब。 आई फोबखियों टे, ते, छोग एता है. एे बगलाफे. 12 बजे चाई ब्रेक वो उसके आने का टाइम है यह कमिना उसके बिगाढ रहा है ओक थैंक यू जब चाई के लिए पूछा था तुमने का पैसे ही नड़की जो पैसे देकर गई ना वो मुझे दे तो अंकल जल्दी यह लो इसके पास इतना सारा पैसा कोंसे आया आये सर चलो मैनेजर डाटेंगे चलिए आप अपने हाथी पर जाईए चलो जल्दी बैटो चलते हैं आये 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 अपने हाथी कितनी हिज़द के साथ रहता था यह और आज भीक मांगने की नौबत आ गई है इसकी तु यही तेरे लिए सब्सक्राइब आज मंजा गौड़ा नहीं है पान खाऊंगा आज जी भर के एक्सक्यूज मी सर मैं गिरिश एक्सपूर्ट से आया हूँ अहां आपका चेक रेडी हो गया है अहां सर यह लिए ओके थैंक यू सर ओके दस रुपे का पतार सुपारी देदो अरे सुपारी बीदो ना प्रुपे का जए प्रुपे का पत्राइब ऑन्दे चंदिनी लाभा कर दो, कर दो से तूँड़त आइस न दुन्दिनी लापहा भंब जो, मुड़त आइस न दुन्दिनीला महाए झाल प्रेश प्रुजए लाट प्रच लाट अुट। आरपी के बारे में कलिंगा को सही रास्ता दिखाने के लिए उसका वकील आर्कोलोजिस्ट वेंगट स्वामी को लेकर आया है राइस पुलर इट इस नॉट ए स्मॉल मैटर इसकी एक बहुत बड़ी हिस्ट्री है बहुत समय पहले इसे कैलाश पातर कहते थे लेकिन धीरे धीरे इसका नाम आरपी हो गया इंडिया में ये एक बहुत बड़ा स्कैम बन करके उपरा इस मामले को मैं डिल करता हूँ मैं डिल करता हूँ मैं इसके बहुत पीछे पर तुम्हें नोट कर दो बेटी ओके सर लेकिन इसकी सच्चाई क्या है ये कोई नहीं जानता इसे पाने का मेरे दिमाग में एक रास्ता चल रहा जो शैद काम कर जाए मेरी समझ में थोड़ी थोड़ी बात आ रही है बताईए न सर ये बात 1500 AD की है भारत एक सम्रित रास्त्र था उस समय भारत देश में अपार संपत्ती थी धंदा करने के लिए पुर्तिगाल से वास्को डिगामा जल मार्ग से भारत देश में आया वहीं से इस देश का पतन होना शुरू हो गया बहुत सारे लोगों ने इतिहास में वास्को डिगामा ने भारत की खोज की इस तरह का दावा करते हैं लेकिन उसके आने के बाद भारत का जो नुकसान हुआ उसके बारे में हम नहीं बताते हैं वासको डिगामा के बाद बहुत सारे लोग यहां कपड़े का धंदा करने के लिए बाहर से आए जैसे फ्रेंच, डच और बहुत सारे लोग मुगलों ने यहां आकर लोगों पर अत्याचार किया और यहां के मंदिरों को लूट कर लेगा हिंदुस्तान में बिटिश का राज आने से पहले, एड़वर्ड वेलियम बेल नाम का एक अधिकारी, जो खुद एक आर्कियोलोजिस्ट था, जो हिंदु मंदिरों के उपर शोध और अध्यान कर रहा था उस वक्त जब मुगल यहां के लोगों पर अत्याचार कर रहे थे और यहां के मंदिरों को लूट रहे थे, उस समय एक छोटे से विश्णु मंदिर में राज की पूजा कारकरे में शामिल होने का उसे मौका मिला, जिसमें वो बड़ी तनमेता के साथ उपस्थित हुआ, व पिर एडवर्ड ने सिद्ध पुरुष से सारी जानकारी ली और राइस कुलर को लेकर एडवर्ड विलियम बेल लंडन के लिए रवाना हो गया। अभी तक के इतिहास में इसी तरह के साक्ष हैं, आम जनता अब तक इसी को मानती और जानती आई है। और एक बात, विदेशों में इस आरपी की कीमत लाखों और करोडों में है। जहां तक मैं जानता हूँ कि उस आरपी को पहचान सिर्फ एक महान और सिद्ध पुरुष ही कर सकता है। अब समस्या ये है कि इसके बारे में अध्यन करने से ये पता चला कि इन घटनाओं से सम्मंधित कोई एक वैक्ती जिंदा मिल जाए, जिसके पास उस तरह की सिद्धी हो, तो हम लोग उस आरपी का काम आसानी से कर सकते हैं। इसलिए जरूर ये है कि हमें पहले ऐसे वैक्ती की तलाश करनी होगी। कि मौ क्या देख रहे हो, खाना खाओ, आराम से खाओ, कोई जल्दबाजी नहीं है, आराम से खाओ, इन्हें नहीं लाने के बाद नए कपड़े पहनने को दो। कि मैं समझ गया। तो हमेशा इसके पीछे पीछे ठीपक रहे है। यह बहुत है अग्या इसका कुछ तो करना ओगा इसका फोन नमर ले जरूरी है यह भलो भाई अज़ थीक है मैं कलाता हूं yes oh hi you mutamma don't call me mutamma it irritates me call me M okay okay but anyways thanks for giving my ID card back but the way you gave me the ID card was so embarrassing what's your name my name yes carbon carbon what does that mean C4 Carbon वेरी फॉनी या या सिर्फ या या नो नो छोड कर ये अंग्रेजी में तो कुछ बोली नहीं सकता है एदुकेशन? MBA from Symbiasis by the way, what's your qualification? MCOM Gauripalliya University What? My college, Gauripalliya area Okay Want phone number? Sorry? Not my, your number You want my numbers? Give me your number, I'll give you a missed call Phone to hai nahi So number kiska dega Mera to de sakta na Come on baby, time is up, let's go now Bye, see you See you later All right, come on, my huddy a gaya Oh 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 Ah Who are you? Hey, come on Hey, come on I'll come here Hello, go back Hey, come on Hey, come on Hey, come on I've been doing work I've done no way Commision I've done You're good Hey, come on है यहां पर कोई इंफ्लूएंस नहीं चलेगा सब एक के पीछे एक क्यू में आओ अगर मैंने इंफ्लूएंस नहीं दिखाया होता तो यह कमीना आज इस वक्त सालरी नहीं बाट रहा होता है मुझे क्यों में लगने के लिए बोल रहा है ठीक है बेटा मैं मुसाफिर से बोल कर मैं इमकॉम मसी का सर्टिफिकेट बनवा कर तुझसे आगे रहूंगा यह बात में सोचना अभी आगे बढ़ एक जट करो मेरी टी ब्रेक जान बुशकर कर रहा है सब चॉनता हूं पहले मैं था तुम्हारा आइडी प्रूफ और दो पास्पूर्ट साइज फोटो और एक चेक लीफ लेकर आना अपना पगार खुद लेने के लिए मैं आइडी प्रूफ पास्पूर्ट साइज फोटो और चेक बूक लेकर क्यों इन सब को भी ऐसे ही लाना पड़ा था क्या तुम्हें पगार चाहिए या नहीं चाहिए इस वाउचर पर साइन करो खर्च करने का पैसा नहीं है अभी पैसा कहां से लाओ एक मिनिट आपको अपनी चाल्वी में से कमिशन दे रहा है ना अरे तुम बागा लें क्या तो मुझे कमिशन वहां पे क्यों दे रही थी कोई देख लेगा तो मुश्किल हो जाएगी प्यारी लड़कियों बाएं अब क्या होगा अरे यह क्या माल मरियादा इंडवेस्मेंट सब बेकार हो गया कभी भी पैसा मांगो तो सैलरी आने दो सैलरी आने दो कहता रहता था धोके बास कहीं का मजा करने चला गया मैं नहीं तो इसका मोबाईल तोड़ा था हलो हलो मंजा गोड़ा बोल रहा है कारबन यह किसका नंबर है यह मेरा नया नंबर है इसे सेव कर लिना मेरा ही कॉल कट कर रहा है अरे अरे अहां यह दिखा कौन सा वह भी ओ यह तो आइफोन है तेरे पास कहां से आए इसकी कीमत कम से कम 50,000 होगी ए तेरे पास पैसे कहां से आए बता पैसे कहां से आए यह क्या है सर आपने चेक पर साइन नहीं किया ओ मेरा बॉस तो कारमी यह मैं एक मिनिट में साइन करवागी लगा है इस मंजा गॉड़ा के साइन का फॉर्जरी क्या तुने धोके बास सर हर महीने आपके यह माई का 10 परसेंट आपके बॉस के अकाउंट से कट यह मुझे 10 परसेंट कम मारा है कम इने मैं तो जाएंट चोड़ूंगा थोके बार मारू मति रिकता है और तो मुझे यहां पर क्यों लेक्या आया तेरी लबर है इसलिए लेक्या आया आप सब जानते हो ना जाओ अंदर बैटो अलो म, M ok see you later, yes my number, yeah tell me your number, 7 8 9 5, 7 8 9 5, 6 7 2, 3 4 5, 3 4 5, ok i will give you a missed call, okay ok ok, that's my number, yeah, yeah, ok, save it, ok then i will make a move, oh i am getting a call, bye, ok bye, hello तो इधरा देखते रहूं मैं से सब सिखाता हो लिजन केर फोले मिं कार्बन शी मुद्धम्मा मंज़ागाची आप यहां देखते रहिए तूजो करना करना मी मुद्धम्मा कुछ कुछ होता है मी लोकल मुद्धम्मा लोकल यू आउटसाइड कम वर्क खाना गो बस यही करने का मंजा गोड़ा सही कह रहा हूं ना मैं एक्जाक्ली इंसेंटर वायू डिस्टॉ जोड़ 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 इसे तुझा चल निकल निकल वह वह क्या बोल रहा है याप मेरी कुछ समझ में नहीं आ रहा है तुने जो अंग्रेजी और कचड़ा मिक्स करके इसको बताया ना इसके समाज में कुछ भी दिया है याद रखना नेक्स टाइम मिलेगा तो नजरे जुटा के बात करनेगा आपका टेस्ट भी न अब चलो याज तुमने नौटी नौटी तो सुनाओगा ये तो नौटी भी या ओटी भी है रुक मैं अभी बात करके आता हूंगा इससे आज फाइनल करूंगा आज मैं अपने प्यार को परवान चलाओंगा अरे चलो बॉस टाइम हो रहा है इसाज मैं थाइम सकते तो प्रौटी नौटी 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 प्रौटी नौटी नौटी प्रौब लिए वाव, आज कुछ तो खास बात है, ड्रेस बदल गई है, चाहे नहीं है, सिगरेट नहीं है, लगता है, अब ये लड़का उसे सुभारने के पीछे पड़ गया है शाम का ओफिस से छुटी होते ही, खास बात क्या है, वो पूछनी पड़ेगी कश रूच और कर रिष्ष कारणना है हुआ, हैंम मैं कि खास मजए है तो । You क Hai, और भासा, हुआ औरू को ऑ्ला गरुटीप। कर दो कि अज्यावा जब जगाओ भीले बार्दीम इसाले में आज मेरा अपवास है मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया है भगवान का दर्शन करूंगी फिर सांग का दर्शन करूंगी और फिर कुछ खाऊंगी मैंने तो आपको कुछ अलगी समझा था लेकिन आप तो बहुत ही अच्छी हो आप ऐसे रोज मंदीर आती हो सब को खुश रखने के लिए उपवास करती हो लेकिन लेकिन यह सिग्रेट क्यों पेती हो छोड़ दो न और यह सिर्फ आप पर ही नहीं आपके शादी के बाद कहा हो तुम मैं मंदिर आई हूं अरे बाप रे बाप अपने साथ बैंगलोरू में ना जाने कितने लोगों को लाई हो कहना वली आपको कैसे बता कि मुझे ये रेस्टों पसंद है वो क्या है ना आप फोन पर मां से बात कर रही थी तभी मैं समझ गया कि आप हुबली की हैं यहां मेरा फेवरिट खाना मिलता है बहुत टेस्टी होता है चले पहले हाँ दोलो हाई काका कैसे हैं बिलकुल अच् मिर्ची तनी आसानी से खा लेती हो मुझे बच्पन से यह मिर्ची बहुत पसंद है अच्छा ऐसा क्या अरे आप यहां कैसे हाई है यहां नमस्ते अप चीक है इस खाना बली की रोटी बहुत अच्छी होती है चलो खाते हैं अरे क्या मंजा गोड़ा आभी उस होटल की बा आज की रोटी ना कुछ ज्यादों ही मुलायम हो गई है हां चोर का पक्चा करवन थोड़े ही दिनों में मेरा जॉब चेंज होने वाला है मैंने हाल ही में एक इक्जाम दी है उसके बाद मैं बड़ी ऑफिसर बन जाओंगी फेल मैं तुम्हारे साथ इस तरह खानी नहीं आ Good night...see you tomorrow Yes! Yes! अप्पा जी बेटा मेरी वज़े से सारे गाओं वाले गाओं छोड़कर एक रोटी के लिए दर दर भटक रहे हैं सब पर भीक मांगने की नौबत आ गई है मैं एक बार मां से मिलना चाहता हूँ अरो नहीं नहीं बेटा उस दिन गाओं छोड़कर आने की वज़े से रोज मनीमन गुसा करती है अब जब तुम्हें देखेगी तो रोएगी डाटेगी और ये सही नहीं होगा ना अभी उससे मिलना ठीक नहीं होगा सही वक्त आएगा तो मिला दूगा बेटा तुम्हारी मां कहां है कितनी दूर है वो खुश रहे ये तुम नहीं चाहते हो क्या अरे पिताजी बस मुझे आप इतना बता दीजिए कि वो खुश रहे इसलिए मैं क्या करूँ बताए पिताजी मैं क्या कर सकता हूँ सुनो बेटा तुम्हें अपनी मा और मेरे लिए एक काम करना होगा बेटा तुम्हें एक बार सिर्फ एक बार हमारे डमरू वाले का भेश बदलो मैं तुम्हें उस रूप में देखना चाहते हूँ देखिए पिताजी ये मुझसे नहीं होने ओला बेटा अगर तुम ये काम कर दोगे तो कलिंगा हमारी जोली में बहुत पैसे भर देगा और उन पैसो से तुम्हारी बेहन तुम्हारी मा और मैं सब सुखी जिंदगी जी हैंगे बेटा मतलब पैसो के लिए हम बार बार वो गल्ती करें क्या नहीं वो कलिंगा सही नहीं है बेटा मैं तुम्हेरे पैर पर दाओ आप ये क्यों कर रहे हैं पिता जी देखो बेटा तुम मना मत करो वो कलिंगा चाहे जो भी करे करने दो हमें तो सुख से रहना चाहिए न जरा एक बार फिर से सोच लो बेटा मैंने एक बार जो गलती की है उसकी सजा में भुगत रहा हूँ और दूसरी गलती में करना नहीं चाहता इसके अलावा कुछ भी बोलिये करने की विए मेरी बीवी को खुशी देने के लिए जो एक कुछ भी हो जाए तुम्हें ये काम करना ही होगा करने की हम चाहता नहीं चुशी गलतीな की हम्हाँ विए खुछ जढ़ानाम कुछ ढ़ाईने की विए मेरी आर एक बंजसरी विए उताने की है कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर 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 दूरी प्लान को प्लाप नहां भाक जकिह के अधिर्ट मुटें था जया घंप अंदले शोट जर रवक 50 शिवा-जबंदो ज Вас प्लाप writers do झाल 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 आगया आगया वो शक्ती आगया वो रहस्य वाली शक्ती अब आ गई है विश्व वेदंगा शक्ती अब आ चुका है अब सब का समाधान वो करेगा सारे समाज का भला करने के लिए वो अपने असली रूप में आ गया है अब तो इस अवतार पुरुष को और भी काम करने है आ गया है वो शक्ती आ गया है शक्ती आ गया है वो शक्ती आ गया है यकष यकडाद युकादअ सामा बादेगिन रखाद। स्वामी हमें हमारा आदमी मिल क्या फंटास्टिक फंटास्टिक जॉब वो कार्वन नाम उसके गाहों का नाम है तुम उसे अच्छे से जानते हो मैं कार्वन को भी जानता हो और कार्थिक को भी अच्छी तरह से जानता हो कार्थिक बाग बाग जल्दी बाग करते हैं जल्दी बाग कि ए गुल्ली औरे वो सोनी को तो जल्दी आने के लिए बोल देना यार ए कारवन हमें इस दुनिया में जीना है तो फिर हमें किस रेंज में रहना चाहिए यार तू तो सोनी के बाप जैसा बात कर रहा है यार इसे कभी कम मत समझना भग्वान का प्रसाद है यह ठाने को नही तूज प्सषे बड़ी क्पटराइब कि अॉरे पॉराइब बार्ठकिर्ट व्सब्स पॉराइब लाज वस प्सच आड़ी प्सब्स रुराइब कर दो कर दो कर दो कि यह कौन है भाई बहुत खेल खेल रहा है कि कार्तिक तुने उन लोगों को अच्छा सबक सिखाया कि अराम से अराम से अराम से अराम से दूंगा यलो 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 हां रोको यहां पर रोको यह डमरू बजाकर सिद्धी प्राप्त कर लेगा मैंने ऐसा सोचा था लिकिन शायद मेरी चाहत पूरी नहीं होगी इसके जैसा और कोई गाउं में है भी नहीं जो हम सब की मनो कामना पूरी कर सके यह तो कुछ और ही कर रहा है सब कुछ बरबाद हो गया अब हमारे समाज में डमरू बजाने वाले तो सिर्फ आप ही बचे हैं अगरे शंकरी सब लोग आकर राशन तो ले रहे थे तो तुम और तुम्हारे पती को आकर राशन लेने में भला क्या तकलिफ हो रही थी बहुत बड़ा हो गया है तू मुझे मेरे नाम से बुला रहा है शंकरी शंकरी इतनी हिम्मत आ गये मेरी वज़ा से आज तुम्हारे आ है तेरे माबाब तो मर गए जिस दिन उनका कार का एकसिडेंट हुआ था तू वहाँ पर कीचर में पड़ा हुआ था मैं तुझे वहा ए बेटा अगले हफ़ते शिवरात्री है माधोपुर में पालकी निकलेगी सेवा करने के लिए सारे गाओं वाले तैयार हो गए है ना अरे सब तैयार है पिता जी हम एकदम कमाल कर देंगे हा पालकी आत्रा में नंजप्पा ने कार्तिक का अपमान किया इसलिए कार्तिक न आंवार की आत्रा में नहीं हाँ कार्त की आत्रा में इसलिए को पालकी मान के वालकी पालकी नहीं है तुम बलीते रहे हो क्या तुम मेरी शक्ती पाना चाहते हो क्या परमात्मा के बताए हुए नियमों से ही मैं चल रहा हूँ आपको पसंद आया इसलिए मैं इसकी बली दे रहा हूँ तुम झाल रहा हुए आ गया आ गया वो शक्ती आ गया वो रहस्य वाली शक्ती अब आ गई है विश्व वेदंगा शक्ती वेद्व वेद्व वेद्वड़्य वेद्व च्ती अबड़िड वेद्व देवी आपके बताए अनुसार कल अमावस्या है आपने जो कही थी वो चीज और जगे का इंतजाब मैंने कर लिया है तो ठीक है फिर जो जो मैंने कहा है उसके जल से जल तयारी कर लो ठीक है स्वामी मेरी सिध्धियां अच्छे काम के लिए और लोगों की भलाई के लिए ही होंगी आपके गलत काम करने के लिए नहीं आपका भला होगा इसलिए मैं इस बार ये कर रहा हूँ लेकिन दुबारा मत कहना ये आखरी बार होगा देखा ना तुमने अपना कार्थिक कितना बदल गया है सिध्धी को इन बुरे लोगों के लिए इस्तमाल नहीं करना चाहिए हुआ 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 है हुआ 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 है स्वामी जी काम हो गया है अरे तेरा शर्वनाश होगा तेरा घर बर्माद हो जाएगा कैसा इंसान है तू तू इंसान नहीं राक्षस है मेरे बेटी दे तेरा क्या बिगारा था वो बिचारी पेट से थी तू नहीं उसे मार दिया तू मैं तुझे नहीं छोड़ूँगी मार दोंगी तूझे तेरी जान ले लूँगी मैं बता क्या बिगारा था मेरी बेटी ने तेरा भॉल भॉल तेरी उसे छोड़ना भी दया है मार उसे नहीं है क्या कैसा इंसान है तू क्यू मारा उसे बता हूं क्यू मारा क्यू मारा मेरी बेटी को नहीं छोड़ूँगी मैं तूझे मेरी क्लोटी बेटी थी उसके भी जान ले ली इस ते उसके हाथ पैर पांदे थे ना इस मा की बद्दुआ तुझे लगेगी तू कभी चैंस नहीं जियेगा उसे मैंने अपनी कोग में पाला था मरेगा तूझे मेरी बेटी कार्थिक ने अपनी छोटी उम्र में ही अपनी कीवी घलती को महसूस किया और आइंदा डमरु वाले का भेश वो नहीं बदलेगा ऐसा उसने फैसला किया और एक बैरागी बन गया फणिघ और से आए महाँ ख्रयागी किया यथÌ्च exploratory करें अपनloe सभी कुल के लोगों तार का सुर का वद करने के लिए डमरू वाले का वेश बनाकर आए हुए विश्णु परमात्मा इस राक्षस का वद करके लोगों का सधा कल्यान करने के लिए इन्होंने डबरू वाले का भेश धारन किया है अब हमारा समाज सिद्धी प्राप्त किया इस देव जैसे इंसान राजा नर्सप्पा अब हमारी इच्छा की पूर्दी के लिए जो हमेशा लोगों का कल्यान सोचते हैं वो हमारी पूजा प्रारंब करके हमारा पुर्णने करेंगे सभी कुल के लोगों को नमो नमह हम सब की इस पवित्र सिध्धी का जिसका इस्तेमाल भलाई के लिए होना था इसका दुरुपयोग किया गया है और वो कोई दूसरा नहीं बलकि ये कारतिक है इसे हमें रोकना होगा मैं विश्णु भगवान से प्राथना करता हूँ आप सबकी तरफ से विश्णु भगवान के सामने ये पांच मूर्तियां सिर्फ मूर्ती ही नहीं है बलकि हमारी भलाई के लिए, हम सब का कल्यान करने के लिए, हमें दुष्ट शक्तियों से बचाने के लिए पूरवजों की आत्माएं हैं, उनके आवाहन के लिए जैकारे लगाओ, बोलो शिरी विश्णु भगवान की पूरे 25 सालों के बाद आज का ये शुभ दिन आया है, पंचभूत में विलीन आत्माओं को मैं आज यहां बुलाता हूँ, सभी आत्माएं यहां आएं और हम सभी के कश्टों को दूर कर, परेशानियों का समाधान कर, अगनी की आहुती स्विकार करें, भगवान विश्णु परमात्मा की शे, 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 पूर्वजों की आत्मा बजाओ, बोलो विश्णु परमात्मा की शे, शे, शे बस भी करो आपके ही गाओं में वहाँ के लोग कैसी कैसी पूजा पाट करते हैं उनकी वज़े से हमारे घर की लड़की मर गई हम लोग इतने परेशान हैं और आप यहाँ बैठे हुए कुछ भी नहीं कर रहे हैं मेरा खोन जल रहा है मैं उनको छोड़ूँगा नहीं काट के रख दूँगा मैं उन सब के सब को चल गाड़ी निकाल सब लोग अच्छी तरह से सुनलो सबका सर्वनाश होने वाला है कि अ खाहा। अपा प्रुट अइहां! आवावी बावी ज़ल राव ! लूरूरूरू अभद को भुष्यार समझता है लोक कल्याण के लिए पांच मूतियों के बद्दे मैं खुद ही अपनी आहुती देदूंगा जिससे दुष्ट शक्तियों का नाश हो सके और मुझे ऐसा करना ही होगा जै विश्नु परमात्मा यहाँ हाँ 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 यहाँ ने बस करो हमें छोड़ दो कलिंगा हमें माप कर दो मैंने एक आदमी के लिए गल्ती किये उसकी सजा पूरे समुदाई को मत दो कलिंगा मैं जानता हूँ मैंने बुरा काम किया लेकिन जो भी किया इस नादान हुम्र की वज़े से किया मुझे नहीं पता था कलिंगा कि वहाँ आपकी बेटी थी मेरे बारे में तुम सब अच्छी तरह से जानते हो मैं इसे छोड़ दूंगा पर सूरज उगने से पहले तुम्हारे समुदाई के सब लोग यहां से निकल जाने चाहिए अगर कोई गलती से भी इस गाउ में रह गया तो सुन लो तारे गाउ में आग लगा दूंगा जड़े बाहा तो सुनाव के सब लोगा कर दो कर दो पिताजी मा मुझे मा कहकर बुला रहा है मैं यहाँ कि इस मा की मान वर्यादा सम्ठी में मिला दी कितना प्यार दिया था तुन्हें बदले में बहुत लपाँ जाओ अपने पधी और बच्चे को लेकर जाओ हुआ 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 है मिस्टर कलिंगा ठाली में खाना रखा हुआ है और तुम पूरे गाउं में पूरी राद घुम रहे हो ठाली पास में है तो बस उसे हासिल करना होता है भाटकना नहीं होता उन डमरु वालों का राजा नरसप्पा वो एक सिद्ध पुरुष था लेकिन अब जो सिद्धी को पूरा कर सकता है वो वैक्ति सिर्फ एक ही है वो है कार्ति वो एक जवान लड़का है उसे जल्दी ले कराओ सर पर फोड़ी हो तो सर नहीं फोड़ना चाहिए बस कीजे स्वामी मैं उसके पैर पकड़ू क्या समराट बनना चाहते हो तो यह करना ही होगा यह समुझे नहीं हो पाएगा आरपी लाने के लिए कोई और रास्ता है तो बताओ हर एक इनसान अपने अपने स्वार्थ के लिए ही जीता है प्यर, शादी, बच्चे, सब कुछ, सब अपने अपने लाप के लिए करते हैं और उनकी अपनी अवकात के हिसाब से ही बगवान उन्हें आशिरवात देते हैं कलिंगा ने विष्डू परमाप्मा के आशिरवात से सिद्धी प्राप्त करने के लिए ये पैसे भेजे हैं मुझे नहीं चाहिए आप ले जाएए तूप पिता जी मैं ये गुस्से से नहीं कह रहा हूँ मैं काम पर जाता हूँ मुझे पगार मिलती है मेरे लिए ये काफी है और उसे जो कुछ भी चाहिए वो कहीं और ढूब ले पिता जी आपको उसकी कीमत पता नहीं है तो फेर आप पैसों के पीछे क्यों पड़े हो भगवान के लिए ये ले जाएए ए कारबन एक बहुत जादा चर्वी चड़ गई है इसको यह उजड़ी दुकान मेरे घर से कहां से निकल रही है ए स्टॉप सुनो 10% कमिशन दोगे तो मैं तुम्हें काम दिलवाऊंगा यहीं कहा है ने उसने डॉंट वरी 1% लॉस हो तो भी कोई बात नहीं 9% कमिशन दो मैं तुम्हें काम दिलवाऊंगा 10,000 पगार मिलेगा सोने को बेड मिलेगा रहने को घर मिलेगा तीन वक्त खाना खाओ बीडी सिगरेट सब मिलेगा सिर्फ मिसिस आपको लाना होगा क्योंकि यह मैंनेज नहीं कर पाऊँगा ओके ना ओके ना ओके ना ओके ना ओओ बुड़े आदमी ओके है ना कौन हो तुम और यह क्या कह रहे हो कारोए आए मैं कौन हूं ऐसा मुझसे सवाल करना उसने कहा होगा Pay punct reviewing मुझसे मत कहो ऐसा कहा होगा वह भोखे बास है कौन कार्तिक कौन कार्तिक है भाई और वह तो कर बन है और कर बन भी वही है और कर थी वही है ब्स करते हाई जिआने घर रगऑ बोस मैं आपका डव्ळ इस्तेमाल कर सकता हूं घौली क्या मेरा शर्ट पैंट अरे एक ही अंडेर बेर पेंटा हो चाहिए तो भी ले लू हरे कुछ नहीं बहुत ध्रों करते हो तुम जाकर दहाता हूं आघ जुट अपने कमरे में रकने के द्लिए रिखने के लिए बहुट लोग बेभी यह लीजे बस यह लीजे अरे बस बाइक में चलाता हूँ आप आराम से बैखिये बस आराम लग रहा है ना बस आप आराम से बैखो बस हाँ अरे बस पानख आएगे मैं तो खाता हूँ लेकिन आप पसंद नहीं करते हो अरे आप खालो ना बस मेरी पसंद कोई पसंद थोड़ी आप आपगाल क्यों बौस सुबह से मेरे साथ असे खेल रहे है अगए है मेरी कुछ समझ में नहीं आ है बस वो कुछ नहीं है क्या है ना कि अब यह सब कहां किया कहां से सीखा यह सब क्योरियोसीटी है वो मेरे पिता जी आये थे तो उन्होंने सब कुछ बता दिया अच्छा सुनिये बॉलिये ना मार्केट में जब सेप की कीमत ज्यादा हो जाती है ना तो वह जो नीमगू होते ना उससे भी लोग डरने लगते ह आपने कभी भूत देखाए गया रात को मैं बहुत गहरी नीम में रहता हूं सच कह रहा हूं आज तक नहीं देखा चलिए मैं दिखाता हूं दिखाओ बॉस देखो इधर ही है मजाग कर रहा हूं बॉस उसे शक्ति कहते हैं विश्णो की ही सृष्टी है वो जैसा कहते हैं म लड़की तो खुद चल के आ रही है आज मिश्मत करना बोल दो से हाई तुम लोगों को आए बहुत देर हो गए क्या बस धाए घंटे ही हुए है हमें सौरी आज की ट्रीट बही तरब से और कोई रास्ता भी नहीं है हमारे पास पैसे हैं नहीं नहीं बच्पन से ही मुझे ग्रीन पैन से साइन करने की बहुत अच्छा थी कोई बात नहीं यह रहा पैन ग्रीन भी है लोगों साइन कर लो अच्छा थी तुम्हें पता है के इस एक्जाम में 27 रैंक से पास होकर मुझे आफिसर की पोस्ट के लिए अपॉइंट कर दिया गया है नहीं वोगे लेपन ओउच्छाली मेरे पास होने की खुशी में झो लोग मेरे ख्लोज है मैं लोगी गेफ देने चाहती हूं और इस शहर मे आपके इलावा किसी को नहीं जानती इसलिए अपने पास होंने की खुशी में मैं भी आपको एक वाश देना चाहती हूं लगता है उच तो गड़बर है दुबारा मिलेगी तो बता दूँगा अरे तुमारा दोजार उपे लेकर मेरा पैसा लूटा था इसने अब तू इसे वाच दे रही है अब यहां के क्या क्या करेगा पता ने मंदर के ऊपर से कूद कर उसने आप महत्या कर ली अब हम आपको दिखाने वाले हैं 300 साल पहले बनाया गया यह भव्य मंदर चामराज नगर से 40 किलोमीटर की दूरी पर यह मंदर चोला राजेंद्र ने बनाया था जो वैशनव मंदर के नाम से जाना जाता है इस मंदर में कोई अकेले नहीं जा सकता लेकिन कल एक लड़का अंदर खुश गया मंदर के ऊपर चड़ गया और वही मंदर है जहां हमारे आरपी का राज चुपा हुआ है अरे यह पागल है जो गलती से मंदर के ऊपर जाकर जल्दबाजी में नीचे गिर कर मर क्या वहाँ पर रेडियेशन है वहाँ अगर कोई सिधा जाएगा तो उसकी मौत हो जाएगी मजीद को उसने पैसे दिये थे यह तो महुतनार है तुमारी बेटी को कार्टी के पास ले जाकर उसके हाथ पर काटने वाला यही है कलिंगा भाई कलिंगा यह मैटल लीक हो गया है इसलिए वो नायर तुमारे लड़कों को ले जाकर उस आरपी को उठाने की कोशिश कर रहा है कमान किल इम फास्ट कैसे भी करके कार्टी को लेहाओ वरना याद रखना हाथ में आया हुआ खाना भी नहीं खापाऊगे चलो गाड़ी निकालो चंद्रक ब्रह मंगल बुद्ध गुरू शुक्र शनी राहू के तु सबको एक जगह पर रग दिया है बगवान ने है है अरे वाच में तो टाइम तुमने गलत रखा है गलत सोच कर वह एकदम सही करेगी वह मजाई कुछ अलग होता है आप कुछ भी समझो गोड़ा जी उसकी तो नजर ही काफी है पैसो की जरूत ही नहीं वह यहीं पर मर जाओंगा आ मर जाओ आओ अव लड़की सच में ए मेरा बाल नौचने से अच्छा है अगर तुम उसके बाल नौचोगे तो वह हवा बनकर बारिश बनकर पहाड के दो पंची बनकर तुम दोनों आस्मान में घूमते रहोगे ऐसा होगा क्या नहीं तू किसी को 10 रुपे देकर पूछो के तो बताएगा यह लो 10 रुपे ठीक कोई बात नहीं अभी तुए काम करना लड़की के सामने जाकर स्माइल करना वह मैं करता हूं क्या करना है बोलो बॉसन तो इस तरह उसके सामने खड़ा हो जा जाकर बोल अ मिस M मुझे तुमसे और तुम्हें मुझसे तुमसे वह हो गया है वह का मतलब समझ रही हो हम दोनों वो करें तो कैसा रहेगा तुम ऐसे बात करना फिर वह जट से तुम्हें शर्मा कर बड़ी प्यार से कहेगी आपने सही कहा एक जिरॉक्स मशीन में एक पेपर जिरॉक्स करने में जितने कार्बन की जरूरत होती है वैसे ही आपको मेरी मेरी जिन्दगी में आपकी चबाद चाल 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 लड़की को फोल जप्र लगा अगर उसने मुझे रिजट किया तु पागल हो क्या डालने से पहले रिजेक्ट हो जाएगा ऐसा कहेगा तो कैसे चलेगा पहले चाले तो कर भी पॉसिटिफ यह जाने दो मेरी फ्रेंड है ना बस वहीं यह अगर आपकी बात मांनकर मैं चलूँगा ना तो हमारे फ्रेंडशिप बिगड जाएगी किस पागल से बात कर रहा है यह जैसा मैंने का कर तुने नहीं किया ना कहां किया रहा है ब्रेव यह तुम्हारे लब को सक्सेस करवाऊंगा यह तुम्हें नहीं चड़ूंगा मार दूंगा तुमको आए उसका ही फोन है तुम्हें सब कुछ बिगाड़ दिया तुम्हें बात में देखता हूं वह बाइश्टिक हो गया है इस ओके कोई बात नहीं हम कल में लेंगे अच्छली मैं भी तुम्हें एक सर्प्राइज देना चाहती हूं ठीक है ना घुड़ गुड़ कहां आना है बताईए एक काम करते हैं मैं कल सारा कम खत्म करके तुम्हारे घर आ चाती हूं ठीक है ना बहुआ प्राइब है झात्त अप्राइब काम करते हैं जुड़ भारे उलस अज़ प्राइब है। अगर राइस पुलर लाना है तो ये काम किसी साधारण इंसान से नहीं होगा उसके लिए एक सिद्ध पुरुष चाहिए हजार करोड की लालच में तुम उसे बेच नहीं देना उसे अपने पास घर में ही रखना तभी तुम इस दुनिया का राजा बन सकते हुआ अरे बौस तुम अरे यह मैं किसके घर आ गया हूँ मैं अपने ही घर आया हूं ना मेरी उम्र के लगता है अभी ध्यान से देखना पड़ेगा इसे हां गोडा जी और मंजा गोडा जी अरे क्यों बाहर जा रहे हो यार अरे ये किसका घर है पूरे घर में बलून ही बलून तुने वैसे ही सजाया है तैयार हो जा तैयार हो जा कल तू शादी करेगा और अपना परिवार चलाएगा इसी खुशी में दो बॉटल और लेकर आता हूं है चलो सेलिबरेट करेंगे मुझे बहुत डर लग रहा है इस बात से वह तो आई पील के ब्लैक टिकेट जैसी है और हम बीपील के कार्ड को लेकर राशन के दुकान में क्यू जैसे खड़े हैं उसे तुम आई पेल में जाने दो या केसर में भी जाने दो पुराण में कहा गया एक कथा सुनाता हूं अस कि रानी को उससे प्यार होकर और भी बहुत कुछ हो गया लड़कों को लड़किया क्या देखकर पसंद करती है यह बात हम नहीं बता सकते हैं मेरे भाई यह जो लव है ना पुराने जमाने का लव और आज के जमाने के लव में जरा भी फर्क नहीं है सभी जमाने में सब प मैं पसंद का आइटम लेकर आता हूँ हाई हाई वेल्पन नाइस प्लेस बहुत कलर फुल लग रही है थैंक यू देखिए यह हमारा रूम हमारी लाइफ और हमारा घर बैठिये ना फॉर्स टाइम घर पर आई हो स्वीट ले लीजिए थैंक यू क्या बात है जब भी देख यू दुम्हारी वाच बंद ही रहती है वो लामे टाइम एजर्स कर देखिए यह अब ठीक है थैंक यू इस पीन यह जिन बंगलो लेकिन इतने सालों में कभी किसी से इपना क्लोज नहीं हुई अब आपकी फ्रेंड्स और रलेटिव्स का उनकी घर पर जाकर हाल जाल पूछना उनके साथ कुछ वक्त बताना, ट्रेडिशिंस, कल्चर्श यह फॉलो करना चाहिए इसमा कहती थी तुम मुझे अच्छे लगे इसलिए यह सब कुछ तुम्हाँ साथ शेयर कर लिया अब वान सेके न मैं भी आ दियो नेक्स्ट वीक मेरी शादी है उसका इंविटेशन तुम मेरी शादी में जरूर आना, हर भी लुकिन पॉवर्ट पॉवर्ट पॉपैसर्स ओ, ओ, सुपब, गड़, गड़, गड़ निवस, आई एस, हाँ, अच्छा वो आई एस, और आप केस सुपब, सुपब मैचिन, हाँ, कॉम्रेट्स तुम कुछ तुम कुछ टाइए एस, तुम कुछ कहना चाहते थे न, वो क्या है नेक्स ताइम मिलोगी तु पता दूँगा, तुम्हिशतु न, इस. कार्बन एक आखरी बार सिर्फ एक बार मुझे मुझ्टमा कहोगे क्या अरे आप भी न और किसी वक्त मैं कह दूंगा ओके मैं चलती हूँ कि अंगूर की बेटी आ गई यह लों अंगूर की बेटी है हाँ वाँ वाँ ए इतना सीरियस की हो मेरे भाई अरे हनीमोन कहीं यहीं तो तुने नहीं माला लिया बदमास्टेंकर इतना डल क्यों लग रहा है क्या हूँ दे इधर दे यह गया है को तुम्हारे लव के बारे में alors बताने को बोला था तूसका इंवेटेशन लेकम धी सख़़ा। तउने इतना डेकोरेशन किया उसका इंतासार किया इसलिए कि वो तुझे इंवेटेशन आसकर और यह नहीं हो सकता है अरे-अरे-अरे-नाई-उ- कि ए गोड़ा अश्ट वक्र ने प्यार किया था वह पुराण में लेकिन वह यहां पर वर्क नहीं होगा उसने गाना गाया उससे उसे प्यार हो गया और हम लोग यहां पर कुछ भी करें तो इसलिए तो मैं कहता हूं वह सब पुराणों में ही होता है मेरी लव स्टोरी में मैं गुंगा और वह अंधी है मैं उसे बता नहीं सकता और वह देख नहीं सकती जाने तो गोड़ा जी मैं उसके लिए दुखी नहीं हूँ दाड़ी भी नहीं बढ़ाऊंगा अरे चोड़ो ना ज्यादा प्योंगा भी नहीं गोड़ा जी गोड़ा जी हम दोनों शादी में जाएंगे विश करेंगे और पिर बड़ी आजी कड़क रोड़ी घाएंगे बेचारी अरे मैंने प्यार किया है तो क्या वह मुझे से शादी करें ऐसा कोई कानून में लिखाए गया वह जहां भी रह बस खुश रहे जाने दो गोड़ा जी उसे दूर से देखकर ही खुश है दीजी एक अड़े लाइए मैं पी कर खुश हो जाता हूँ क्या हुआ कलिंगा भाई आप इस तरह टेंशन में क्यों हो आखिर बात क्या है आरपी के जगह के बारे में मालूम होने के बात दी मैं उसे अपने पास ला नहीं पा रहा हूँ सुना है कि कोई बहुत स्ट्रिक्ट इमांदार पैसिलदार आई है जो ओपन टेंडर करने वाली है लगता है कि इस बार सारे टेंडर मेरे हाथ से निकल जाने वाले है डायरी भी बंद हो गई है जा करूं समझ में नहीं आ रहा मेरी टेंशन इसी वज़े से कैसी भी करके आ आप ही उसे समझाओ और पी मेरे घर में होना चाहिए तो मेरी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी बहुत मुश्किल है मैं उसे बचपन से जानता हूं मेरा विश्वास करो वह जल्दी नहीं पटेगा लेकिन मैं उसके सामने उसकी मा को लेकर जाओंगा तो वह मान एक मिनिट रुटना अरे आप समझ क्यों नहीं रहे वह आपसे बहुत नाराज है पत्मी के ना रहने पर उसका पती और पैसा ना रहने वाला इलसान मुर्दा के समान है जिनका इलाज ये पैसा है बेटा मैं जानता हूँ तुम मुझसे बहुत नाराज हो हाँ मैंने बहुत बड़ा पाप किया है लेकिन फिर भी मेरी दो बात मान लो बेटा आप कुछ भी मत कहिए इस दुनिया में अपनी पत्नी का इलाज ना कर पाने वाले इंसान हो आप समझे मुझे तो शर्म आ रही है आपका चहरा भी नहीं देखना चाहता चले जाहिए अगर आप मुझसे प्यार करते तो ऐसा करते हैं नहीं आप बिलकुल नहीं करते हैं मेरे असली माता पिता होते तो मेरे ऐसा हाल नहीं होता तुम्हारी मा की बीमारी ठीक करने के लिए यहां कोई नहीं पूछता लेकिन मैंने पूछा माना कि मैं पापी हूँ हाँ मैंने बहुत बड़ा पाप किया है बेटा लेकिन कलिंगा के सामने सीना तान कर खड़ा रहने वाला हमारे समाज का सिद्धी पुरुष हो तुम बेटा दुनिया की सुख शांते के लिए पंच भूतों को शांत करने वाला अतार पुरुष हो तुम मैं हर कदम तुम्हारे साथ रहूँगा अगर तुमने ये काम किया तो इस काम से लोगों का भला होगा बेटा और मैंने जो पाप किये है उसका पश्चताब भी हो जाएगा क्या तुम नहीं चाते ऐसा हो सोच लो बेटा तुम्हें क्या कर रहा है और कार को सजा करके दुल्हा दुल्हन को हनी मून भेजने के लिए तू प्रेपरेशन कर रहा है अरे जाओ भाई अपना काम देखो लानत है तुझ पर अरे कारबन जड़ा यहां न क्या है अंटी हां वो जो शंकर है न वो कोई जिम्मेदारी ठीक से नहीं भाता इसे लिए तुम मंगल सुतर अपने पास रखो जब पुझारी मांगेंगे तब देदेला वैसे डेकरेशन बहुत ही अच्छा किया है सब कुछ करेगा यह लड़का आंटी फर्स नाइट में दूद देना बिड़ भी तयार करना और बच्चों के लिए जूला बनाना यह सब करेगा सब करेगा ही ना हमारा लड़का इतना हुश्यार्ज है अगर मेरी एक और बेटी होती ना तो मैं इसी से उसकी शादी करवा कोई बात नहीं आंटी अभी भी ठ्राइक कीजिए लीजिए फ्रेंड्स अराम से यह क्या कार्बन साल काल अच्छा लग रहा है अरे एंजॉय कीजिए फ्रेंड्स मैं नहीं करूंगा तो और कौन करेगा इसलिए सब करना हो मैं भी यहीं कह रहा हूं तुम्हारी अपनी का अरे छोड़ो यार तो तुम्हारा नाम मैंने काफी सुना है आप कौन है आयम बेड किंग मतलब मंजाद गॉला जिसका मतलब खाट होता है यूनौ कोई बात नहीं कोई बात नहीं कुछ हो तो मुझे बताना क्यों क्या हुआ हुआ है कार्बन मैडम कोड्रिंग्स रुक ज इस दुनिया में सिर्फ तु ही एक ऐसा होगा जिस लड़की से जो प्यार करता है उसी की शादी में आकर लोगों को काफी दे रहा है लोगों को जूस दे रहा है लाना थे तुछ पर थो लोड़ा जी अगर वो हमें नहीं मिली तो हमें अपना सर नहीं फोड़ना चाहिए चाहिए जितनी भी कोशिश करो वो नहीं मिलेगी जाइए आप भी काम कीजिए अरे यह अभी इतना चाट रहा है तो जिंदिगी भर कितना चाटेगा मैं पाइसम की बात कर रहा था आपने क्या सोचा खाना कहिए ज़रा इदार रहा तुम चलो इनको दो तुम अरे तुम भी बैठकर खालो लास्ट पंगत लगा है नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए तुम खालो हम बात में चलेंगे मैंने तुझे बार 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 बोला अगर प्यार की सावारी करना है तो पहले उसे बताना चाहिए था बार बार बोलने पे उन्हें बताया नहीं तुन्हें मेरी लग रहे हैं नहीं माना कूध और मर्जादो अबागहिं नील कमे ने गले हुआ है इस थारे से ईसरे पीता रहेगा और और काम पर नहीं जाएगा तो बर्बाद हो जाएगा तु में जो करो कि लड़की की शादी को एक साल में गया इसकी हाला तो देखो एक कार्थिक एक चलूट बोटना क्यों रे तो पीपी कर अपनी जिंदगी क्यों बर्बाद कर रहा है वो तेरे पास नहीं है जाने देना यहीं किस्मत है चलूट कि अलब्पा पहले तु कैसा था अब इस वक कैसा है पहले मैं कैसा था और अभी मैं कैसा हूं सोचो कि अरे मैं तो तुझे कुछ और ही समझ रहा था अरे आफ्टर आल तुम किसी भी तरह से अपने बेटे को समझा बुजा कर मेरे सामने ला नहीं पाए मैं सब कुछ अच्छी तरह से जानता हूं अभी तुम सफाई देना शुरू करोगे तरह तरह के भुजे बताओगे अरे मेरे टिंडर हाथ से निकल रहे हैं मेरा सारा काम रुकने वाला है करोन रुपए खर्च करने के बाद भी फैक्टरी बंद हो गई है तुम क्या करोग के मैं नहीं जानता लेकिन मुझे वो चाहिए तो चाहिए यह यहां कैसे आ गया हाँ आजा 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 करते अरे तुझे देखे बहुत साल हो गए हैं आजा क्या चाहिए तुझे बोल हैं जो मागेगा वो मिलेगा प्यार से जो मेरी दुनिया अच्छी घंसी चल रही थी उसे तुम वापस कर सकते हो क्या बताओ मेरे सारे समुधाय के लोगों को तुमने मार दिया तो उनकी जान त इस वक्त जो तुम उससे मांग रहा है वो मैं तुझे नहीं दे सकता मानता हूं मैं लेकिन मैं कोई और उपाय कर सकता हूं ठीक है तो फिर ये करो जिन जिन को जलाया है उन सब के घर पर 50-50 लाग रुपए और यहां से जा चुके सारे परिवारों के बैंक के खाते में 10-10 लाग रुपए ट्रांसफर करो और मेरे गाउं को पहले जैसा ही बना के दिखा दो पिताजी कम से कम आप तो दिमाग वाले हो और आप खुदी भिक्षा मांग रहे हो लेकिन वो लोग तो बेरुजगार हैं पता नहीं वो लोग क्या करते होंगे आप बेदवोरा, मोंगा उसे देखने के बाद तो मन में बहुत दुख होता है मेरी जिन्दगी तो नरक हो ग झाल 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 सुना सुना है कि कोई बहुत स्ट्रिक्ट इमांदार तहसिलदार आई है जो ओपन टेंडर करने वाली है बंद करो ये सब तेरी इतनी हिंबत मैं तुझे चांद से मार दूंगा आउब अण निजा यहाँ होसे यहां आए याए ख़की अधि यहां यहां से एक गरभवती हो रहा चाहिए तैयार रखना एक आखरी बार मुझे मुझे मुझतमा कहकर बुलाओ कि क्या मैं जब दुबारा मिलूँगा तो मैं बोल दूँगा मुझतमा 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 क्या हुआ उसे उस लड़की को यह अच्छी तरह जानता था इसलिए रो रहा है पहले उसे काम खतम करने के लिए बोलो मुझतमा जो भी वह उसे भूल कर तुम अपना काम करो बेटा कर तुम अपना कर बहुआ है कर फ्या हुआ आई उस तुम ए मुझतमा आई ते बहुरू एप एंडाँ उसे प्सेंदे करते हैं आए प्सेंदे एंडाँ अजह प्सेंदे कोले ते इंडाँ अग उजगब सुर्ष कर सेत्रो करे दानार करें जुर। झाल सुर्ष, इस दिए सन्सुर्ष! झाल सांत। कि अ कि लुट पर भी पर सतना है कि भो एफ पर भी टाने अर को आड़ है कि घुट है कि अ एल्डर बस्क बंडर को आड़ हुआ हुआENT हुआ टанд हुआ ell हुआ आड़ खर्मी मुद्धार टूल सरा लुटासरा र concerns यह एको प्राओ लोल रासरा बड़ उन प्रेवार हिर बडरा अराइ चुछ मुद्धार झाल झाल y झाल कि कि हुष कर दो कर दो आממा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो